हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says the appearance of recombination nodule on homologous chromosome during meiosis characterized. तो अब बच्चों यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि recombination nodules की फॉर्मेशन ड्यूरिंग meiosis हम किस चीज़ से कैरेक्टराइज कर सकते हैं या किसके प्रेजेंस के होने की वजह से recombination nodules हमें देखने को मिलेंगी। तो हमारे ऑप्शंस हैं bivalent, site at which crossing over occurs, terminalization and synaptonemal complex. तो बच्चों अगर हम बात करें अपने ऑप्शन की, तो जो बाइवेलेंट कॉम्प्लेक्स होता है वो हमें सबसे पहले देखने को मिलता है जाइगोटीन में, जाइगोटीन स्टेज में, जाइगोटीन फेज में हमें देखने को मिलता है, और जो कि क्लियरली विजिबल नहीं होता। फिर जब हम सेकेंड स्टेज पे जाते हैं यानी कि पेकाइटीन स्टेज पे जाते हैं तो बाइवेलेंट कॉम्प्लेक्स या टेट्रैड जो है वो क्लियरली विजिबल होते हैं, प्लस हमें recombination nodules देखने को मिलते हैं। अब recombination nodules कैसे? recombination nodules है वो फॉर्म होते हैं between your non sister chromatids, जब उनका हम क्या करते हैं, non sister homologous chromosome, sorry non sister homologous chromosome, homologous chromosome की जब क्रॉसिंग ओवर होता है तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो क्रॉसिंग ओवर, यहीं पर जो है आपको क्या देखने को मिलेगा, recombination nodules देखने को मिलेगा। तो हमारा करेक्ट आंसर है जो है वो ऑप्शन बी हो जाएगा। जहाँ पर हमें क्रॉसिंग ओवर देखने को मिलेगा वो साइट कैरेक्टराइज होगी कैसे, recombination नॉड्यूल से, या जहाँ पर क्रॉसिंग ओवर होगा वहाँ पर हमें recombination nodules देखने को मिलेंगे। बाइवेलेंट क्यों नहीं बच्चों? बाइवेलेंट इसलिए नहीं क्योंकि बाइवेलेंट का फॉर्मेशन जो है वो जाइगोटीन स्टेज में होता है और ये सारा जो फिनोमिना हो रहा है क्रॉसिंग ओवर अकर हो रहा है, क्रॉसिंग ओवर हो रहा है या नॉन सिस्टर homologous chromosomes की क्रॉसिंग ओवर, ये सब आपको देखने को मिलता है पेकाइटीन स्टेज में और ये आपको देखने को मिलता है जाइगोटीन में फर्स्ट। तो ये हमारा जो है गलत ऑप्शन हो जाएगा। टर्मिनलाइजेशन की बात करें बच्चों तो टर्मिनलाइजेशन ऑफ काइज्मेटा जो है वो आपको देखने को मिलता है।
डाइकाइनेसिस स्टेज पर। तो डाइकाइनेसिस स्टेज पर जब आपको टर्मिनलाइजेशन देखने को मिल रहा है तो वहाँ पर आपको recombination नोड्यूल नहीं दिखेंगे, क्योंकि वहाँ तो टर्मिनेट ही हो गई सारी काइज्मेटा वगैरह। और सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स की बात करें बच्चों तो सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स आपको देखने को मिलता है जाइगोटीन स्टेज में, जाइगोटीन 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 स्टेज में। तो यहाँ पर भी आपको recombination नोड्यूल जो है वो देखने को नहीं मिलेंगे। तो करेक्ट आंसर हो गया बच्चों आपका ऑप्शन नंबर बी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया होगा बच्चों। Thank you, all the best.